Hello, welcome back to Movie Biz. Hope you all are doing very well. And wishing you all a very happy, successful and prosperous 2023. 2022 का साल अब ऑलमोस्ट ख़त्म होने आया है और 2022 बॉलीवुड के लिए काफ़ी स्ट्रगल वाला रहा है। हार्डली कोई फिल्म चली है, बहुत मुश्किल वाला पीरियड रहा है। कोविड ने तो तंग किया ही था सारे बिजनेसेस को, कोविड की वजह से बहुत भयंकर झटका लगा है सारी इंडस्ट्रीज़ को, मगर दूसरी इंडस्ट्रीज तो फिर भी कोशिश करके ऊपर चढ़ रही है, आ रही है, बट हिंदी फिल्मों का जो थिएट्रिकल बॉक्स ऑफिस है वो पता नहीं क्यों अब तक स्ट्रगल कर रहा है, फिल्में नहीं चल रही हैं। और 2022 में एक और बात साबित हुई है कि people prefer seeing it at home. OTT में लोग ज़्यादा देखना पसंद कर रहे हैं फिल्में और वो वेट करते हैं कि थिएटर में जब आएगी तब हम जाके फिल्म देखेंगे। इससे बॉक्स ऑफिस थिएट्रिकल कलेक्शंस का काफ़ी नुकसान हुआ है। So to sum it up, we will talk about the businesses of films in 2022. तो मैं नरेंद्र गुप्ता जी से ये पूछना चाहूँगा कि 2022 कैसा रहा बॉलीवुड फिल्मों के लिए, कितनी फिल्में चली, क्या बिजनेस हुआ। सिर्फ हिट फिल्मों के बारे में हम बात करते हैं जो चली और या जो कम से कम एटलीस्ट एवरेज भी हुई, क्योंकि जो एवरेज भी हुई है उनको भी हमको मुबारकबाद देना चाहिए क्योंकि बहुत बड़ा गंभीर दौर गया है, बहुत बुरा दौर गया है। तो let's talk about those films also and start talking about the successful films.
देखिए, यहाँ सक्सेसफुल फिल्म की बात करते हैं तो पहली सक्सेसफुल फिल्म थी मार्च में आई द कश्मीर फाइल, जिसने करीब ढाई सौ करोड़ का बिजनेस किया, जो का, काफ़ी बड़ी हिट थी।
Kashmir File was a big hit.
ये विवाद का विषय है कि कोई बोलते हैं कि प्रोपागेंडा फिल्म थी, ऑर्गेनिक ऑडियंस नहीं थी। सफलता माननी मायने रखती है कि फिल्म सफ ढाई
नहीं, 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 I, I don't think so. Propaganda organic कितना 25-50 करोड़ आप कर लोगे, 250 करोड़ हुआ है तो फिल्म में दम है, फिल्म पसंद आई है लोगों को, film has been appreciated, film में दर्द था, महसूस हुआ है, people have been moved, it has a movement, people have loved it.
ढाई सौ करोड़ नहीं हो सकते, दम था। और उसके बाद आई कार्तिक आर्यन की Bhool Bhulaiyaa two, which again a massive hit, करीब 190 करोड़ का बिजनेस किया।
Huge, huge, that is a genuine
तो इंडस्ट्री को एक काफ़ी बड़ी रिलीफ मिली कि एक जेन्युइन कॉमर्शियल फिल्म हिट हुई। It was hardcore commercial film, franchise की एडवांटेज थी, कार्तिक आर्यन ने अच्छा परफॉर्म किया था। और उसके बाद नवंबर में आई अजय देवगन की फिल्म दृश्यम टू, अभी भी सक्सेस चल रही है, सवा दो सौ करोड़ का बिजनेस कर चुकी है।
Drishyam, Drishyam 2 successful है, चल रही।
उम्मीद है कि बीस पच्चीस करोड़ और जब भी पच्चीस तारीख को पठान आएगी तब तक फिल्म शायद अच्छी चले।
नहीं, but do you think this is a good figure? आपने गिन के मुझे सिर्फ तीन फिल्मों का नाम बताया, हो सकता है चार फिल्में होंगी जो चली होंगी, बाकी सब इतनी जो फिल्में रिलीज़ हुई हैं 2022 में, क्या सब सुपर फ्लॉप हुई हैं या एवरेज हुई हैं या फ्लॉप हुई हैं या कुछ हद तक रिकवर कर लिया उन्होंने ओटीटी के through? What is your analysis on this?
देखिए, कुछ फिल्में चली हैं, लेकिन अगर उनकी टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से हम कंपेयर करें तो फिल्में फ्लॉप है बॉक्स ऑफिस पर। जैसे कि गंगूबाई, गंगूबाई का बिजनेस करीब सवा सौ करोड़ था, लेकिन उसको हिट नहीं बोल सकते क्योंकि फिल्म की कॉस्ट बहुत ज़्यादा थी, करीब 180 करोड़। डिजिटल से 90 से 100 करोड़ की रिकवरी हुई तो बॉक्स ऑफिस पे रिकवरी नहीं हो पाई, इसी हिसाब से हम फ्लॉप बोलते हैं। सेम केस विद ब्रह्मास्त्र, साढ़े चार सौ करोड़ की मेकिंग थी पीएनए के साथ में और सवा दो सौ करोड़ का डोमेस्टिक बिजनेस था। ओवरसीज़ का पता नहीं हमें जेन्युइन कितना फिगर है, तो उसको भी हम लोग हिट कैटेगरी में नहीं मानते।
लेकिन ब्रह्मास्त्र का बाद में उन्होंने खुलासा किया कि ये बजट 450 करोड़ थोड़ा एग्जैजरेटेड है, तकरीबन 100 करोड़ के आसपास के उन्होंने काफ़ी प्रॉप्स बनाए हुए हैं, काफ़ी कंप्यूटर ग्राफिक्स, एनिमेटेड सॉर्ड्स वगैरह जो वो पार्ट टू, पार्ट थ्री में यूज़ करेंगे, तो इसलिए प्रोडक्शन कॉस्ट 350 तक गिनी जाए, ऐसा उन्होंने कहा था।
सर, पार्ट टू पार्ट थ्री कब बनेंगे तो करण जौहर खुद नहीं पता होगा। हवा में बातें हो रही हैं छः महीने से, हम बनाएंगे, कभी ऋतिक रोशन को अप्रोच करते हैं, कभी रणवीर सिंह को करते हैं, तो कुछ अता पता नहीं है। तो फिलहाल तो हम मानेंगे कि पूरी की पूरी कॉस्ट पार्ट वन की है। जब पार्ट बनना टू शुरू होएगी तो हम देखेंगे क्या है। वरुण धवन की जुग जुग जियो, जिसने करीब सेवेंटी फाइव करोड़ का बिजनेस किया, लेकिन फिल्म की कॉस्ट थी करीब 110 करोड़, इस हिसाब से वो लूजिंग फिल्म है। भेड़िया भी करीब पचपन करोड़ का बिजनेस किया, अगेन मेकिंग हाई थी, इसलिए हम उसको हिट फिल्म नहीं बोल सकते। और बाकी फिल्मों का तो इतना बुरा हाल हुआ है, आप यकीन मानिए कि 90% फिल्मों का कलेक्शन ना 15 से 50 करोड़ के बीच में था, जो कि केजीएफ की फर्स्ट डे की ओपनिंग से भी काफ़ी कम था। केजीएफ की ओपनिंग 53 करोड़ थी, लाइफ टाइम कलेक्शन 90% फिल्मों का 50 करोड़ भी नहीं हो पाया life time collection.
That means Hindi फिल्में बॉक्स ऑफिस पे नहीं चल पाई। 2022 has proved extremely bad. It's been a fiasco for Hindi films theatrical business.
Absolutely जी हाँ, सही कहा।
मगर साउथ की फिल्मों ने जो डब होके आई, जो बॉम्बे में भी चली और बाकी इंडिया में भी चली, वो फिल्मों ने काफ़ी धूम मचाई।
हाँ, साउथ की छः फिल्मों ने अच्छा बिजनेस किया। स्टार्ट विद के जी एफ बारह सौ करोड़, ट्रिपल आर हज़ार करोड़ के ऊपर,
यस, कंबाइंड बिजनेस की बात कर रहा हूँ।
हाँ कंतारा, हाँ हाँ कंतारा चार सौ करोड़, पी एस वन रजनी मणिरत्नम सर की बड़ी हिट नहीं थी हिंदी में, लेकिन वर्ल्ड वाइड बिजनेस चार सौ करोड़ का किया उसने। फिर लेटेस्ट आते आते ये फिल्म चल गई कंतारा, आपको बताया मैंने आपको।
कंतारा वाज अ हिट।
फिर बीस्ट अच्छी चली थी बॉक्स ऑफिस पर।
तो ये पाँच छः फ़िल्मों ने अच्छा बिज़नेस किया।
तो इन मतलब इन नटशेल साउथ का बोलबाला रहा, south Vikram was also appreciated.
Vikram Vikram again was a big hit तब हाँ या तो
तो व्हाट इज़ द रीज़न, क्यों, क्या है ये, क्यों आप ये कह रहे हो कि अगर सौ करोड़ का भी बिजनेस हो रहा है तो फ्लॉप है, डेढ़ सौ करोड़ का भी बिजनेस हो रहा है हिंदी फिल्म का तो फ्लॉप है, तो क्या हिंदी फिल्म की cost of production should come down? क्या लग रहा है आपको, ये क्यों ऐसे हो रहा है?
यकीनन उनको कॉस्ट कम करना पड़ेगा। अभी जब कंतारा और कार्तिकेय टू जैसी फ़िल्म 12 से 15 करोड़ में बन सकती है तो हमारी हिंदी फ़िल्में क्यों वही ग्रैंजर की फ़िल्म सवा सौ, डेढ़ सौ करोड़ में बनती है?
स्टार्स हमारे बहुत एक्सपेंसिव है ना, आप कैसे बारह करोड़ में कहाँ से फिल्म बनाओगे? आपको अगर स्टार इमरान हाशमी भी लेना है तो भी कैसे बनाओगे आप मेरे को बताओ? आयुष्मान खुराना को भी लेना है या राजकुमार राव को भी लेना है, can you make it in twelve crore?
Sir star system 2022 में ख़त्म हो गया है। उनको ना शाहरुख खान से मतलब है, ना आमिर खान से मतलब है, ना अक्षय से मतलब है। उनको चाहिए अच्छा परफॉर्मर। कार्तिक आर्यन कोई बड़ा आर्टिस्ट नहीं था, लेकिन फ़िल्म चली। अजय देवगन वाज बिग स्टार, लेकिन अच्छी एक्टिंग थी इसलिए फ़िल्म चली। बाकी आर्टिस्टों की फ़िल्में क्यों नहीं चली? सर बॉलीवुड के 90 परसेंट आर्टिस्टों की first day first show film flop जाती है। मुश्किल से पाँच दस टिकटें बिकी नज़र आती हैं। रणवीर सिंह की लेटेस्ट फ़िल्म सर्कस आपने देखा होगा, मॉर्निंग शो पाँच पाँच टिकटें बिकी हैं। एक आर्टिस्ट जिसकी first day first show full नहीं हो सकती, आप उसको पच्चीस पचास सौ करोड़ कैसे दे सकते हो?
बात तो जायज़ है। अगर आर्टिस्ट बीस पच्चीस करोड़ लेता है तो उसको ये गारंटी देनी चाहिए कि भाई मैं ओपनिंग ला के दूंगा, ओपनिंग बैट्समैन हूँ मैं। मगर अगर ओपनिंग बैट्समैन इस तरह हर बार अगर फेल होगा तो फिर price should crash, should come down. I I am totally with you.
Sir 22 में एक दो फ़िल्में नहीं, जितनी भी आर्टिस्ट की सभी फ़िल्में फ्लॉप हुई हैं। रणवीर सिंह की दोनों फ़िल्में, जयेश भाई जोरदार सर्कस बुरी तरह फ्लॉप हुई, अक्षय कुमार साहब की एक नहीं दो नहीं पाँच पाँच फ़िल्में बुरी तरह फ्लॉप हुई हैं। तो ये क्यों, किस बात का पैसा मांगते हैं सवा सौ डेढ़ सौ करोड़? मतलब it's too high you know.
Extremely high. अभी वो लग्जरी और वो हाई प्राइस का ज़माना गया, अभी सबको थोड़ा ज़मीन पे आके बैठना होगा और फैक्ट्स को देखना होगा। सच्चाई ये है कि इतने पैसे नहीं मैच कर पाती है फिल्म, क्योंकि फिल्म का बिजनेस कुछ नहीं रहा, बिल्कुल गिर गया है। ओटीटी में फिल्में भी इतना ज़्यादा रिकवर नहीं कर पाती कि आदमी करोड़ों में सोचे। तो how do we make this appeal? अब आने वाले दिनों में पठान की वेट हो रही है, पठान 2023 में शायद कोई मुस्कान लाए। क्या लग रहा है आपको पठान फिल्म की क्या हवा बन रही है?
Sir Pathaan वैसी कंट्रोवर्सी में थी। 12 दिसंबर को पहला सॉन्ग लॉन्च हुआ था बेशरम रंग। लोगों ने बोला बोला बॉयकॉट करो बॉयकॉट करो। खैर वो विवाद थमा नहीं था कि दूसरा गाना आया झूमले पठान, जो बहुत ही एवरेज सॉन्ग था। यशराज ने दो सॉन्ग से अपनी प्रमोशन शुरू की और अभी लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि सेंसर बोर्ड ने फ़िल्म को पास करने से रिफ्यूज़ कर दिया है। उसने बोला फ़िल्म में चेंजेस करो, गाने में चेंजेस करो, गाने में चेंजेस है डेफिनेट कलर की है दीपिका की, उसको कलर करके हाँ, हाँ, उसको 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 चेंज करो।
बिकिनी बिकिनी
तो ये पठान कंट्रोवर्सी में है पिक्चर, अभी चले ही नहीं चले वो बात की बात है, लेकिन is not good for film industry.
है काउंटर।
तो अभी जो लगता है मुझे 2022 को देख के और पिछले साल को भी देखते हुए, कोविड था, obviously it was bad due to Covid, but अब तो कोविड जा रहा है, फिर भी फिल्में पिकअप नहीं कर रही, थिएटर में लोगों की जाने की आदत कम हो गई है। People love to sit at home and watch and they wait for one month कि जब थिएटर में आएगी तब जाएंगे। तो अब या तो हमारी एसोसिएशंस को जागना चाहिए, इम्पा को जागना चाहिए, सारे फिल्म प्रोड्यूसर्स बॉडी को, और कुछ मूवमेंट करना चाहिए कि भाई प्राइजेस कम करो, नहीं तो प्रोड्यूसर्स मरेंगे। जो बेचारे नए भी आते हैं उनको भी नहीं पता होता है, वो कैरिड अवे होके आते हैं, सोचते हैं कि बहुत बड़ा बिजनेस होने वाला है और इन्वेस्ट कर देते हैं। तो कोई ज्ञान की बात होनी चाहिए, कोई मूवमेंट शुरू होना चाहिए। एसोसिएशन लेवल पे फिल्म आर्टिस्ट्स को अपील करनी चाहिए कि please bring your prices down. Technicians तो बेचारे वैसे ही ठीक ठाक होती है उनकी प्राइस, बट हर लिहाज से एक ये वर्ड फैल जाना चाहिए बहुत सीरियसली कि प्राइजेस गिरनी चाहिए, फिल्म का बिजनेस वो नहीं रहा जो होता था।
सर, जहाँ तक मैं समझता हूँ बॉलीवुड में ना एसोसिएशन की कोई कदर नहीं है। उनको बोलते हैं झन्नू में जाओ तुम, हम तो अपनी मर्जी का करेंगे। वो कोई भी बॉडी हो, आर्टिस्ट की हो, प्रोड्यूसर की बॉडी हो, वर्कर ऐसे किसकी, साउथ में यूनिटी अच्छी है। साउथ में एक बार फरमान जानी कर दिया, आपको करना मतलब करना है। दूसरी बात, ओटीटी। ओटीटी पे पिछले एक साल में खाली कचरा परोसा गया। आप देखेंगे ओटीटी की पचास साठ फिल्में आई होंगी तो 99% पिक्चर डब्बा थी, मुश्किल से एक दो फिल्में आपको याद रहेंगी। जो थिएटर की आई हैं वो आती है, उसका मतलब नहीं होता है, कोई चार हफ्ते के बाद, छः हफ्ते के बाद आती है। और जैसे आपने राइटली कहा, लोगों को थिएटर में नहीं जाना है, बोला चलो थिएटर में छोड़ के ओटीटी में आराम से घर पे देखेंगे, फ्री में देखेंगे। तो ये आदत जो पड़ गई ओटीटी पे देखने की ना, उसको तोड़ना बहुत ज़रूरी है। और उसके लिए बॉलीवुड को चाहिए कि ओटीटी पे कंटेंट देना बंद करें, वो चाहे in form of web series हो, इन फॉर्म ऑफ फिल्म्स हो।
हाँ, ओटीटी पे आने से ये हो रहा है कि थिएट्रिकल का मज़ा जा रहा है, थिएट्रिकल की स्टारडम जो चमक के बाहर निकलती है वो कम हो रही है। फिल्म के स्टार्स स्टार्स नहीं लग रहे हैं अभी, वो ओटीटी में जाके टीवी स्टार्स बन जाते हैं। टीवी से मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि छोटा हो गया कुछ, but it becomes like a home affair, it is like totally you know sans stardom. एक स्टारडम कमज़ोर हो जाता है, you don't enjoy. I think जो फिल्म में मज़ा आता है, जो थिएटर में मज़ा आता है, वो डेफिनेटली ओटीटी में नहीं है, बट ओटीटी में लोग देखने लगे हैं, तो ये एक बुरा साइन है।
सर, एक साल में कई आर्टिस्ट हैं जिनकी फिल्म ओटीटी पे डायरेक्ट आई, सिद्धार्थ मल्होत्रा, विकी कौशल, राजकुमार राव।
मल्होत्रा
तो ऐसे आर्टिस्ट जिनकी फिल्म लोग प्रीमियर होके ओटीटी पे देख रहे हैं, वो थिएटर में कभी ज़िंदगी में नहीं जाएंगे।
थिएटर में
तो ये ओटीटी एक ना बड़ा, बहुत बड़ा राक्षस है और हमारे बॉलीवुड वाले उसको फीडिंग कर रहे हैं, कर रहे हैं, तो वो राक्षस आपको ही निकलेगा एक दिन। तो उसके लिए आपका
नहीं, फीडिंग नहीं, वो बेचारे क्या करें, उनको भी रिकवरी चाहिए, वो ओटीटी में दे देते हैं। अभी गोविंदा नाम है मेरा से विक्की कौशल अचानक ओटीटी से थोड़ा थोड़ा सा पता नहीं, या तो मैं रॉन्ग हूँ या राइट हूँ पता नहीं, बट थिएट्रिकल में जो लगता था बड़ा, वो छोटा लगने लगता है। I don't know why this is happening. You are not getting that kind of you know stardom image of a star.
बट फिर ओटीटी कैसे मैनेज करती है? OTT is has some vision ना कि आगे जाके हम कमाएँगे।
सर वो नहीं सर, वही ओटीटी की भी हालत बहुत ख़राब है, इसीलिए उन्होंने कंडीशन डाल दी कि जब तक थिएटर में रिलीज़ नहीं होती हम नहीं दिखाएँगे। और इसकी वजह यह है कि उनके नए सब्सक्राइबर नहीं बन रहे और पुरानों ने काफ़ी ने छोड़ दिया है। तो ओटीटी की हालत बेहद ख़राब है, लिहाजा बॉलीवुड को रीथिंक करना पड़ेगा। जो पेंडेमिक के दौरान जो ओटीटी वाले उनको अच्छी खासी प्राइस देते थे वो अब नहीं मिल रही है सर इनको।
तो हम आप सबसे विदा लेते हुए ये लेसन सीख रहे हैं कि हमको ग्रेजुअली ड्रिफ्ट करके ओटीटी से थिएटर पे जाना शुरू करना चाहिए, थिएटर्स को ज़्यादा महत्व देना चाहिए।
जी हाँ,
Theatrical release is the real release.
ट्रू।
बड़ी फिल्में बड़ी लगेगी अगर थिएटर्स में आएंगी और थिएटर का बिजनेस फिर से पिकअप होना चाहिए और ओटीटी में थोड़ी लेट देनी चाहिए ताकि लोग मजबूर हो और थिएटर में आए और स्टारडम भी बढ़े, स्टार को देखने आए, स्टार का जादू और चले, नहीं तो स्टार का जादू कम हो रहा है ओटीटी में। So with this hope, with this optimism, with this successful feeling that Bollywood will be back again, bounce back in 2023, we wish you all the best. Happy 2023.
2023।